Hello viewers, welcome to my channel Angel Gabriel Tarots and this video I made for Gemini. Let's see what are the messages for the Gemini मिथुन rashi के जातकों के लिए आपका January के month में अदर मैसेजेस में भी और आपके प्रेम संबंधों में क्या मैसेजेस हैं और उसके अलावा क्या मैसेजेस हैं। ऑनेस्टी इज़ एसेंशियल. अपने लवमेट से इस वक्त कुछ भी छुपाइएगा नहीं, छुपाएंगे तो बाद में पता चलेगा तो गड़बड़ हो सकती है, इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने प्रेम संबंधों में कुछ भी छुपाइए नहीं, आ, सच बोलिए और सच की बात ही करिएगा, सच रखिए उसके सामने। अगर कुछ छुपाए हुए हैं बहुत दिनों से तो उसको बता दीजिए, जो भी है, जो भी मन की बात है आपकी उसको बताइए ज़रूर, क्योंकि ये ज़रूरी है। Speak with love and truth का मैसेज है। प्रेम से बोलिए और सच्चाई के साथ बोलिए। और love is all around you. आप अगर देखेंगे there is love everywhere all the time, simply acknowledge this as truth. ये एक सच्चाई है, एंजल्स कह रहे हैं कि आपके आसपास बहुत सारा प्रेम है, आप अपनी अंदर ऑरा में उसको एब्जॉर्ब नहीं होने दे रहे हैं ब्लॉकेजेस की वजह से, क्योंकि कई बार ब्लॉकेजेस ज़्यादातर लोगों के ब्लॉकेजेस होते ही होते हैं ऑरा में। तो अपने प्रेम संबंधों में अपने जो आपका लवमेट है उसकी प्रेम की ऊर्जा को अपने अंदर आने दीजिए, एक्सेप्ट करिए उसका लव। आपको अगर लगता है कि जो है कुछ हिंड्रेंस आ रहे हैं, ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, तो मान के चलिए कि कुछ ब्लैक, कुछ ब्लॉकेजेस, कुछ ब्लैक एनर्जीज हैं जो कि रोक रही हैं आपके प्रेम संबंधों में। जैसे बात बन नहीं पाना, आपस में लड़, मतलब लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा हो जाना, अगर ये ब्लॉकेजेस आ रहे हैं तो। अदरवाइज़ आपके चारों तरफ इस वक्त प्रेम की ऊर्जा का संचार है आपके प्रेम संबंधों में। आपको यहाँ भी मैसेज आ रहा है do something for someone. यहाँ पे एक उपाय के तौर पे मैसेज कर रहे हैं कि अगर आप किसी की कुछ हेल्प कर पाते हैं किसी बंदे की तो ज़रूर करिए। हो सकता है कि आ, वो जो ब्लैक एनर्जी है, जो कुछ भी है, वो उधर ट्रांसफ़र हो जाए और आपके जो कार्मिक अफेक्ट है वो कम हो जाए। कई बार ऐसा होता है कि हमें आ, प्रेम मिलने वाला होता है, हम, हम हकदार हैं प्रेम के, लेकिन हमें नहीं मिल पा रहा। क्यों? क्योंकि हमने कुछ ना कुछ किया होगा शायद, या गलती से अनजाने कोई गलती हो गई होगी, तो क्या पिछले जन्म कुछ हुआ होगा, जो भी हुआ होगा, तो वो चीज़ वहाँ पे अफेक्ट करने लगती है, आपको ट्रू लव नहीं मिल पाता। और ज़्यादातर केसेस में ये होता है। तो रिसर्च में भी ये चीज़ पाई गई है कि पास्ट के जो कर्मा होते हैं वो इस जन्म में आप, आ, आप उसके हकदार नहीं हैं, लेकिन आपको वो सफ़र करना है, आपको वो देखनी पड़ेगी सिचुएशन, ख़राब सिचुएशन। तो ये चीज़ ज़्यादातर होती है, इसको रेकी हीलिंग के थ्रू सही किया जाता है, क्योंकि मैं खुद एक रेकी हीलर हूँ। इसे कहते हैं कार्मिक अफेक्ट को हटाना through reiki healing. Reiki healing के में कार्मिक अफेक्ट को हटा दिया जाता है। ये जो मैं आपको बता रही हूँ कि इसका रिजल्ट, भाई आप इस जन्म में क्यों भुगते, क्यों सफ़र करें? तो ये चीज़ होती है। तो यहाँ ये मैसेज आ रहा है कि आप कुछ दान कर सकते हैं, किसी की हेल्प कर सकते हैं अमावस्या या पूर्णिमा वाले दिन। तो आप देखेंगे आपके प्रेम संबंधों में पति पत्नी है अगर आप, या marriage आपकी life है, या आपकी जो है बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, या लव मेट हैं, चाहते हैं एक दूसरे के साथ रहना लेकिन हो नहीं पा रहा, तो मान के चलिए कि ये चीज़ आपको करनी है, कुछ दान कर दीजिए अमावस्या या पूर्णिमा वाले दिन, कुछ भी किसी नीडी पर्सन की कुछ मदद कर दीजिए। और अगर सब कुछ ठीक ठाक है तब तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छा आपका रिश्ता ऐसा आपका दिख भी रहा है कि रिश्ता अच्छा है आप लोगों का। आप लोग का बस थोड़े से ब्लॉकेजेस हैं वो थोड़े से हटा लीजिए, और चारों तरफ आपके प्रेम भी है, पहचानिए उसको। और नेक्स्ट मैसेज में, अदर मैसेज में हैप्पी love का बहुत बढ़िया card आया हुआ है। आपके ज़िंदगी में जैसे कि मैंने बोला ना, प्यार है आपके life में, आप उसको अगर पहचान पा रहे हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है कोई बात नहीं है, पहचानिए। वही जो मैं आपको कह रही हूँ, आपके ज़िंदगी में यूनिवर्स आपको खुशियों भरा प्यार दे रही है, वो प्यार जो हैप्पी वाला है, वो प्यार जो खुशियाँ देने वाला है। आपके पार्टनरशिप में भी दिख रहा है कि आप दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, आपका दोस्त बहुत अच्छा है दिख रहा है। एयर एलिमेंट काफ़ी अच्छा दिखता है आप लोग का। Work with the elements of air to cut through to the core of situation and see the truth. देखिए, जब भी हम एयर एलिमेंट की बात करते हैं तो जो हमारे अंदर वायु तत्व होता है, अगर आप प्राणायाम कर रहे हैं, अन-, अपने अंदर वायु का जो स्रोत है प्रचुर मात्रा में है अगर, तब तो वो आपके यहाँ बैलेंस दिखा रहा है। आपके अदर मैसेजेस में यहाँ यहीं पे आ, मैसेज आ रहा है जो कि बहुत क्लियर है कि इस वक्त आपको अपने वायु तत्व पे काम करना चाहिए। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कर लीजिए। <clears throat> नेक्स्ट मैसेज ये आ रहा है, listen to the divine wisdom and joyfully learning life's lessons. इस वक्त ईश्वरीय शक्तियाँ आपके जो आसपास हैं, जो Devine Energies हैं, वो कुछ मैसेज कर रहे हैं आपको सिंबल्स के थ्रू, या कोई फ़ोटो दिखा के, या कुछ विजुलाइज हो रहा है यार आपके माइंड में, बहुत दिनों से कुछ सोच रहे हैं दिमाग में, उसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, मेडिटेशन करिए और स्पिरिचुअल अपने इष्ट देव से कनेक्ट करने की कोशिश करिए, यूनिवर्स से बात करिए, वो आपको मैसेज करेंगे। जैसे कि मैंने बोला ना, प्राणायाम कर सकते हैं तो बेस्ट है, इससे आपका एयर एलिमेंट भी अच्छा हो जाएगा और आपको अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन ही मिल जाएगा, यूनिवर्स प्रोवाइड करेगी। तो ये चीज़ आप करिए। यहाँ पे एक लकी चीज़ यहाँ दिख रही है और अपने आप को रियलाइज़ करवाइए कि हाँ मैं ये काम कर सकता है, कर सकती हूँ अपने रिश्ते को अच्छे बनाने के लिए। The answer is here and take heed. और प्रश्नों के उत्तर आपके अंदर ही हैं, बस आप मेडिटेशन कर लीजिए, तो ध्यान लगा लीजिए, तो हो सकता है कि आपको एकदम से स्ट्राइक करें आइडिया। माइंड में कई बार ऐसा होता है कि हम अकेले बैठे होते हैं, चुपचाप बैठे होंगे और एकदम से जो है आइडिया में, मतलब एकदम से आइडिया आता है में है या कोई ऐसा थॉट आता है और हम सोचने लगते हैं कि हाँ ऐसा नहीं ऐसे करना चाहिए था। ये चीज़ होगी आप लोग के साथ अगर आप, आप ऐसा करते हैं तो। कम्युनिकेशन स्किल अच्छा दिख रहा है, बातचीत करने में आप लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत मधुर बोलते हैं आप लोग, मधुरता आपके बोली में है, उसको यूज़ करिए। आप जानते हैं कि दूसरे का दिल कैसे जीतना है, कैसे अच्छा बोलो तो अगले जने का दिल खुश हो जाए, ये बात आप जानते हो, माहिर हैं, यूज़ करिए उस, उस क्वालिटी को यूज़ करिए। और अगले जने को सुनना आप जानते हैं, आपके अंदर क्वालिटी है, अगले जने को ऑब्जर्व करना, उसकी बातों को सुनना। जैसे होता है ना कि सुन, अगले जने के कई बार ऐसा क्वालिटी होती है कि हम दूसरों की बात नहीं सुनते हैं, लेकिन आप में ऐसा नहीं है, आप सुनते हैं, अगले जने की बात सुनते हैं और उसका दिल भी जीतते हैं अपनी बोली से। आपको यह मैसेज आ रहा है, दोबारा से नई तरीके से अपनी इस वक्त लाइफ को बनाने की कोशिश करिए। ज़िंदगी जो है वो एक नए तरीके से शुरू होगी अब आपकी, नई चीज़ें आएंगी, यहाँ पे ही मैसेज आ रहा है, और उसके लिए तैयार रहिए, स्ट्रॉन्ग रहिए कि हाँ मैं इसके लिए रेडी हूँ, नई चीज़ें मेरे लाइफ में आ रही हैं, चाहे पैसे को लेकर के हो, चाहे आपके संबंधों को लेके हो, नई चीज़ें जो भी चेंजेस आपके लाइफ में आ रहे हैं उसके लिए तैयार रहिए। ये नहीं कि अपॉर्चुनिटी आई हाथ में आप चल, मतलब आप बैठे रह गए, ये मत करिएगा। रिश्ते में कहीं ऐसा लगता है कि खुशी भरे माहौल आपको एंजॉय करने का मौका मिल रहा है, जाइए एंजॉय करिए। आपको लगता है कि आपको अपॉर्चुनिटी आ रही है या इनकम के स्रोत कहीं खुल रहे हैं या इनकम में आपके इंक्रीमेंट हो रहा है, कुछ आप पे मेहनत करने की ज़रूरत पड़ रही है, करिए वहाँ पे मेहनत, आपको रिजल्ट मिलेंगे, चीज़ें बदलेंगी आपके लाइफ में। तो I think the message is very very clear from the divine energies. Thank you so much, thank you so much.